Hello guys, स्वागत है आप सभी लोगों का Tech Dhaval यूट्यूब चैनल पे और आज की इस वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में एक type C data cable के unboxing करने वाले हैं और इसको हमने अमेजोन के थ्रू ऑर्डर किया है। तो आप देख सकते हो कुछ इस टाइप के सिंपल पैकिंग के साथ हमको ये डेटा केबल भेजा गया है, लेकिन इसको मेरे हिसाब से ये जो पेपर वाला बैग है इसके अंदर होना चाहिए था, लेकिन ये हमको इधर बाहर ही टेप चिपका के भेजा गया है, जो कि इसकी एक डिसअपॉइंटमेंट बात है। तो चलिए सबसे पहले इसको हम कट कर लेते हैं। तो इसके ऊपर से हम टेप रिमूव कर लेते हैं सबसे पहले। तो आप देख सकते हो कुछ इस टाइप की छोटी सी प्लास्टिक के बैग में देखने को मिलता है हमारे ये type C data cable. और इसके ऊपर की साइड इस कंपनी का नेम लिखा हुआ हमें देखने को मिल जाता है, जो कि है solimo, जो कि अमेजोन का ही एक सब ब्रांड है solimo. इस कंपनी के ओर से आता है ये डाटा केबल। और इस पाउच के पीछे यहाँ आप देख सकते हो इस डेटा केबल की प्राइस लिखी है, जो कि है 599, लेकिन इसको इससे कई कम दाम में इसको हमने ऑर्डर किया है। तो आपको बाद में बताते हैं इसको हमने कितने में ऑर्डर किया है। और इसके नीचे इसके मैन्युफैक्चरिंग मंथ एंड ईयर जो कि है जून 2024। और इसके नीचे की साइड यहाँ इस कंपनी का मैन्युफैक्चरिंग एड्रेस और कॉन्टैक्ट डिटेल यहाँ आपको देखने को मिल जाएगी। और इसको आप पुश करके भी पढ़ सकते हो। तो चलिए इसमें से हमारे डेटा केबल को निकाल लेते हैं बाहर और बैग को रख लेते हैं अभी साइड पे। तो आप देख सकते हो कुछ इस टाइप के लुक में देखने को मिलता है हमारा ये type C data cable और इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। तो चलिए सबसे पहले इसको रिमूव कर लेते हैं हम। तो आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का ये डेटा केबल हमें देखने को मिल जाता है और ये 1 मीटर का आता है डेटा केबल। और यहाँ पे इस कंपनी का नेम भी हमें देखने को मिल जाता है, जो कि है solimo, जो कि काफ़ी बेहतरीन डेटा केबल हमें देखने को मिल जाता है अमेजोन की सब ब्रांड से आने वाले solimo कंपनी की ओर से। तो सबसे पहले यहाँ आप देख सकते हो इसका जो टाइप ए पोर्ट है, इसका क्वालिटी यहाँ आप देख सकते हो। और इसकी यहाँ लेंथ भी काफ़ी लंबी है, मतलब कि इसकी ये जो लेंथ है ये काफ़ी लंबी है। जो हमारे नॉर्मल डेटा केबल आते हैं उससे थोड़ी लंबी है। मतलब जो हमारा नॉर्मल डाटा केबल आता है वो यहाँ से टूट जाता है और वर्किंग नहीं करता, इसकी वजह से इसकी लेंथ यहाँ काफ़ी लंबी है और यहाँ से ये टूटेगा नहीं, मतलब कि इसको यहाँ से कट नहीं होगा, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है इसकी। और यहाँ इसका पोर्ट भी यहाँ आप देख सकते हो, काफ़ी हैवी क्वालिटी का मटेरियल इसमें इस्तेमाल किया गया है। इसका टाइप सी पोर्ट भी आपको दिखा देते हैं।
तो यहाँ आप देख सकते हो इसका टाइप सी पोर्ट और इसकी भी यहाँ लेंथ काफ़ी अच्छी है। मतलब जो हमारा नॉर्मल डेटा केबल आता है वो यहाँ से टूट जाता है और वर्किंग नहीं करता, लेकिन इसके अंदर इसका पोर्ट हमें काफ़ी लंबा देखने को मिल जाता है, जिसकी वजह से इसका टूटने का चांस कम होगा। और ये काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी का यहाँ पे मटेरियल इस्तेमाल किया गया है। और इसका यहाँ आप टाइप सी पोर्ट भी देख सकते हो, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का टाइप सी पोर्ट हमें देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे इसके केबल की क्वालिटी भी यहाँ आप देख सकते हो, काफ़ी प्रीमियम और काफ़ी हेवी क्वालिटी का मटेरियल इसमें इस्तेमाल किया गया है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की। तो यहाँ पे साइड पे आप देख सकते हो अमेजोन ऐप पे इसका प्राइस है सिक्सटी नाइन रुपीज़। तो इसको हमने सिक्सटी नाइन रुपीज़ में अमेजोन के थ्रू ऑर्डर किया है और इसके साथ कोई भी एक्स्ट्रा डिलीवरी चार्ज इसमें हमने पे नहीं किया है। तो हमको ये सिक्सटी नाइन रुपीज़ में ही अमेजोन के थ्रू ऑर्डर कर लिया था, जो कि अंडर हंड्रेड रुपीज़ के रेंज में बेस्ट टाइप से केबल हमें देखने को मिल जाता है अमेजोन की सब ब्रांड Solimo कंपनी की ओर से आने वाला। तो हमारा पहले एक टाइप से डेटा केबल था, जस्ट वन मिनट आपको दिखा देते हैं। यहाँ आप देख सकते हो हमारा ये टाइप से डेटा केबल था, वो यहाँ से टूट गया था, जिसकी वजह से ये वर्किंग नहीं कर रहा था। तो हम अमेजोन पे सर्च कर रहे थे कोई अच्छा हंड्रेड टू हंड्रेड के रेंज में बेस्ट टाइप सी की डेटा केबल, तो हमको ये Solimo कंपनी की ओर से आने वाला type C data cable sixty nine rupees में देखने को मिल रहा था। तो इसको हमने ऑर्डर कर लिया था। तो अगर आपके भी डेटा केबल टूट गया है या वर्किंग नहीं कर रहा है और कोई अच्छा हंड्रेड रुपीज़ के रेंज में type C data cable order करने की सोच रहे हो तो इसको आप ऑर्डर कर सकते हो। अमेजोन की सब ब्रांड Solimo कंपनी की ओर से आने वाला यह टाइप सी डेटा केबल और इस डेटा केबल की लेंथ वन मीटर है, यहाँ आप देख सकते हो। इसके केबल की क्वालिटी भी काफ़ी प्रीमियम डिज़ाइन के साथ और काफ़ी हैवी क्वालिटी का केबल हमें देखने को मिल जाता है। तो यही था आज का वीडियो। आई होप आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this video.